दिस्को डांसर जिसके कदमों ने पूरे देश को डांस करना जिखाया जी हाँ हम बात कर रहे हैं बॉलिवूड के दिगग जब इने था मिथुन चक्रवर्ती की जिने उनके फैन प्यार से मिथुन्दा भी कहते हैं इन्हों ने अपने कर्यर में बहुत से फिल्मों में काम किया और कई सूपरेट फिल्में दी लेकिन क्या आपको पता है इतनी सूपरेट फिल्में देने वाले ये कई रिकॉर्ड के धनी भी है आज इन्हें कोई अक्टर नहीं तोड़ पाया आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको मिथुन दाके उन चार रिकॉर्ड्स के बारे में बताएंगे जो इन्होंने बनाए हैं जिन्ने आस तक कोई नहीं तोड़ पाया तो आई जानते हैं डैंसिंग किंग मिथुन चगरवर्ती ने अपने अभिने करीर की शुरुआ अटो 1976 की फिल्म मिर गया सी की इन्होंने अपनी इस फिल्म में बहुती शांदार प्रदर्शन किया लोगों ने इनकी अक्टिंग की तारीख भी की इन्होंने इस फिल्म में इतना अच्छा प्रदर्शन किया कि इन्हें नैशनल आवर्ड भी मिला ये पहले बार हुआ था जब किसी अक्टर की पहली फिल्म में उसे नैशनल आवर्ड मिल गया हूँ ये इनका रिकॉर्ड था आस्ता कैसा दुबारा नहीं हुआ कि किसी अक्टर को उसकी पहली फिल्म के लिए नैशनल आवर्ड दिया गया हूँ अगर बात करें के दूसरी रिकॉर्ड की तो आपको बता दें कि इनकी ही फिल्म डिस्को डांसर ने पहली बार सौ करोड की कमाई की थी उस समय अगर कोई फिल्म 50 या 60 करोड के आसपास पहुंचती थी तो वो हिट हो जाती थी लेकिन जब इनकी फिल्म ने 100 करोड की कमाई की तब से हर फिल्म के लिए 100 करोड तक पहुंचना जरूरी हो गया फिर जो फिल्म 100 करोड पहुंच जाती वो हिट मानी जाती थी रिलीज हुई और कुछ हिट रही, कुछ फ्लॉप रही, लेकिन एक साल में इतनी फिल्मे करना कोई आम बात नहीं है, आज के समय में एक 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 साल में केवल तीन या चार फिल्मे कर पाते हैं, इसलिए उनके लिए 19 फिल्मे करना बहुत दूर की बात है, ये केवल मिथुन आई कर सकते हैं जो आज तक एक रिकॉर्ड बना हुआ है अब बात करते हैं के चोथे सबसे बड़े रिकॉर्ड की आपको बता दें ये इकलोधे ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने हिंदी भाषा की फिल्मे करने के साथ साथ भोजपुरी, बंगाली, मल्यालम, तमिल, उडिया, प रिकॉर्ड इनके नाम ही बना हुआ है तो दोस्तों आपको इनके चारो रिकॉर्ड में से कौन से रिकॉर्ड के बारे में जानकर हैरानी हुई आप हमें कॉमेंट में बताईए ना और बॉलिवड से जुड़े और भी बातों जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब अभी गड़ा लो